स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। IGM Hyderabad India government Hyderabad की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब आई थी, जिसकी कि फॉर्म जो है सितंबर मंथ में भरे गए थे। एंड इसका एग्जामिनेशन जो प्रपोज था वो नवंबर मंथ में प्रपोज था, बट अभी थोड़ा सा डिले होकर दिसंबर में होना है। तो फाइनली यहाँ पे इसके एडमिट कार्ड जो है वो जारी किए जा चुके हैं। तो आप लोगों ने अभी तक अपना Admit Card Download किया है नहीं, एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एग्जामिनेशन की जो डेट है वो रखी गई है तेरह दिसंबर दो हज़ार तेईस। जो एग्जामिनेशन की जो सिटी है वो आपके एडमिट कार्ड में दिखेगी एंड वहाँ पे आपको एग्जाम देने जाना होगा। तो यहाँ पे बात करेंगे कैसे आप अपना Admit Card Download कर सकते हैं एंड साथ में बात करेंगे क्या सिलेबस होगा जो आपको पढ़ाई करके जाना होगा IGM Hyderabad में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तब। तो ये वैकेंसी जो निकाली गई थी यहाँ आप देख सकते हैं, इसके फॉर्म जो भरे गए थे यहाँ पे एक अक्टूबर 2023 तक भरे गए थे और अक्टूबर नवंबर में ही एग्जामिनेशन प्रपोज था, लेकिन अभी एग्जामिनेशन दिसंबर मंथ में होने वाला है। इसमें जूनियर टेक्नीशियन फाउंड्री मैन की पाँच पोस्ट थी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग की पाँच थी, केमिकल प्लांट की आठ थी, ठीक है, डाई एंड मेटल की तीन थी, प्रीसियस मेटल की दो थी, फिटर में बीस वैकेंसी थी total, and junior technician electrician की चार थी, वेल्डर की एक पोस्ट थी सिर्फ, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन की दो थी और प्लम्बर, मशीनिस्ट और टर्नर की एक एक पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई थी। तो आप सबने अगर इसका फॉर्म भरा है तो आप इसका एग्जामिनेशन देने जा सकते हैं। पहले देख लेते हैं एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे, उसके बाद बात करेंगे सिलेबस यहाँ पे क्या होगा आपके रिटन एग्जामिनेशन का। तो Admit Card Download करने के लिए देखिए Official Website है, यहाँ पे अगर आप आएंगे तो आप देखिए दो नोटिफिकेशन आए थे, एक दो बटे दो हज़ार तेईस जो कि जूनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी थी। यहाँ पे आप देखिए रिफ्लेक्ट हो रहा है link for downloading admit card for the online exam to be held on तेरह दिसंबर दो हज़ार तेईस। इस पर आप क्लिक करके अपना Admit Card Download कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा एंड इसमें जो कॉल लेटर डाउनलोड करना है आपको, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे इंग्लिश या हिंदी में चूज़ करना है, आप लॉगिन किस में करना चाह रहे हैं, ठीक है, किस लैंग्वेज में आपका पेज ओपन होगा। यहाँ आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है और यहाँ पे आपका पासवर्ड होगा जो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी D D M M M M Y Y form में, ठीक है, D D M M Y Y form में होगी, यानी सिर्फ दो वाई होगा, उसी से आपका यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ आप ध्यान दीजिएगा जो रजिस्ट्रेशन नंबर है आपका ना, उसको तो आप प्रॉपर इंटर करिएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका होगा, एंड ये आपका सिर्फ आठ करेक्टर का होगा। ध्यान दीजिए, एक एग्जांपल हम आपको देखते हैं। मान लीजिए आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, बीस दिसंबर दो हज़ार चार है मान लीजिए, ठीक है। तो आपको क्या एंटर करना है, बीस, अब यहाँ पे क्या आ रहा है, डैश आ रहा है आपका, ठीक है, दिसंबर है यानी एम एम बारह हो गया, दो हज़ार चार है यानी लास्ट का सिर्फ जीरो फोर, ये आपको एंटर करना होगा डेट ऑफ बर्थ में, तभी आपका यहाँ पे ये ओपन होगा। तो उसी को आप लोग यहाँ पे एंटर कीजिएगा, अदरवाइज़ आप यहाँ पे ओपन नहीं कर पाएंगे अपना प्रोफाइल, फिर आपका Admit Card Download नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से आप लोग जैसे लॉगिन करेंगे आपका एडमिट कार्ड आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा, उसे कर लीजिएगा। अब एडमिट कार्ड से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है आप लोग जो है पढ़ाई क्या करके जाएंगे। तो आइए चलते हैं सिलेबस देखते हैं।
तो सिलेबस आपको इसी नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, नोटिफिकेशन हम आपके साथ शेयर भी कर देंगे। एग्जामिनेशन सेंटर्स जो यहाँ पे दिए जाने वाले आपके हैदराबाद, चेन्नई, मुंबई, कोलकाता एंड दिल्ली में जो एनसीआर रीजन है वो रहने वाला है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पे है। पेज नंबर 36 पे आप आएंगे, यहाँ आपको मिल जाएगा आपका सिलेबस। तो सबसे पहले पार्ट ए की अगर बात करें तो यहाँ पे आपका जनरल एबिलिटी टेस्ट होगा, जिसमें आपके जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें history, geography, culture, economy, polity, इन सब से क्वेश्चंस होंगे। बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज स्किल होगी, जिसमें आपका बेसिक इंग्लिश का टेस्ट होगा, ठीक है। बेसिक कंप्यूटर नॉलेज से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे एंड बेसिक जो अरिथमेटिक है, मैथमेटिक्स है, उसके क्वेश्चंस होंगे, जिसमें number system, computation of whole numbers, decimal, fraction, ठीक है, फंडामेंटल जो अरिथमेटिक ऑपरेशन है, percentage, ratio, proportional, average, interest, profit and loss, discount, mensuration, इससे भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चन रहते हैं। Time and distance, ratio and time, time and work etcetera. तो ये सारे आपके बेसिक अरिथमेटिक के क्वेश्चन होंगे। बाकी जो आपका ट्रेड होगा, जैसे देखिए पार्ट बी जो होगा वो आपके टेक्निकल सब्जेक्ट जो होंगे उससे होगा। तो आपका जो ट्रेड हो, जैसे फाउंड्री मैन का यहाँ सिलेबस दिया गया पूरा आपको, जो आईटीआई का सिलेबस है पूरा आपको पढ़ना पड़ेगा। इसी तरह इलेक्ट्रोप्लेटिंग का यहाँ पे सिलेबस दिया गया पूरा, इसको देख लीजिएगा। केमिकल प्लांट का एओसीपी का है सिलेबस, डाई एंड मेटल का है। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे प्रेशियस मेटल्स का है। फिर आपको यहाँ पे फिटर का सिलेबस देखने को मिल जाएगा। फिटर में आप देखिए linear measurement, bench wise construction, type, care, maintenance, file, hexa, सब कुछ जो आप आईटीआई में पढ़े हो ना चैप्टर वाइज, उन सबसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो अगर आप अपनी आईटीआई की बुक को अच्छे तरीके से पढ़ लेते हो, वो चाहे जिस पब्लिकेशन की हो, कोशिश करिए एशियन, अरिहंत, ये सब अच्छी पब्लिकेशन होती, यहाँ से अगर आप अच्छी पढ़ाई अपनी कर लेते हो तो आप आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं इसका एग्जामिनेशन। एंड आपको फिटर का और कुछ ट्रेड का हमारे पास कुछ क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, उसका एक पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करेंगे जल्दी टेलीग्राम में, तो आप लोग टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, जिससे आप वो क्वेश्चन जो है लगभग हज़ार क्वेश्चंस के ऊपर का पीडीएफ होगा एंड उसका मॉक टेस्ट भी हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे एप्लीकेशन पे। तो उन सब चीज़ों को अगर आप इंस्टॉल कर लेंगे, टेलीग्राम पे जुड़ जाएंगे, तो आपको वो सारी चीज़ें मिलती रहेगी। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा किनके किनके आईजीएम के एग्जामिनेशन, IGM Hyderabad के एंड एग्जामिनेशन सेंटर आपका कहाँ है और आपका ट्रेड क्या है, कमेंट करेंगे, अच्छा लगेगा हमें। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। अगर आपको कोई डिफिकल्टी आ रही है Admit Card Download करने में, कई सारे कैंडिडेट्स का कमेंट था सर वीडियो बनाइए नहीं समझ में आ रहा है, तो आप लोग अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ना वो tech study I T I at the rate Gmail dot com पर मेल कर दीजिएगा एंड साथ में अपनी डेट ऑफ बर्थ भी, हम आपका Admit Card Download करके आपको प्रोवाइड कर देंगे, या आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म की कॉपी अगर शेयर कर देंगे तो और ज़्यादा बेहतर होगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना।